नमस्कार, मैं रवि शुक्ला, KRC TIMES के हिंदी प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय में बीजेपी गठबंधन की जीत। लोकसभा में अकेले लड़ने के लिए तृणमूल, ममता की टिप्पणी ने विपक्षी एकता को झटका दिया। चुनाव आयोग के अध्यक्ष नियुक्त करेंगे प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तीन पूर्वोत्तर राज्यों में बीजेपी की सत्ता में वापसी हुई। त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय में भाजपा गठबंधन सत्ता में आई। भाजपा ने 60 सदस्यीय त्रिपुरा विधानसभा में 34 सीटों पर जीत दर्ज की। वहीं वामपंथी कांग्रेस गठबंधन ने 14 सीटों पर जीत हासिल की। 14 सीटों में से सीपीएम ने 11 सीटों पर और कांग्रेस ने तीन सीटों पर जीत दर्ज किया। तिपरा मोथा ने 12 सीटों पर जीत हासिल की। नागालैंड में बीजेपी के गठबंधन की जीत हुई है। एनडीपीपी बीजेपी गठबंधन को उनचालीस सीटें मिली। एनपीपी ने मेघालय में 25 सीटों पर जीत हासिल की। उनकी गठबंधन सहयोगी बीजेपी ने तीन सीटों पर जीत हासिल की। तृणमूल कांग्रेस ने पाँच सीटों पर जीत हासिल की। उत्तर पूर्वी तीनों राज्यों में बीजेपी के आश्चर्यजनक परिणाम। मानिक साहा फिर से त्रिपुरा के मुख्यमंत्री। यह खबर भाजपा सूत्रों से आई है। बीजेपी नेतृत्व का मानना है कि चुनाव से ठीक एक साल पहले मुख्यमंत्री बदलने का नतीजा अच्छा रहा। अगरतला में भाजपा मुख्यालय में आज उनका गर्मजोशी से स्वागत किया गया। बीजेपी ने वामपंथी कांग्रेस गठबंधन को पीछे छोड़ते हुए बड़े अंतर से चुनाव जीता। चुनाव परिणाम बताते हैं कि मानिक साहा के नेतृत्व को त्रिपुरा की जनता ने स्वीकार किया है। मुख्य चुनाव आयुक्त और उप मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की मौजूदा नीति को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। यह नियुक्ति केंद्र सरकार ने दी थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस नियम को खारिज कर दिया और कहा है कि अब से प्रधानमंत्री को विपक्ष के नेता और सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मुख्य और उप मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने आज यह आदेश दिया है। उन्होंने टिप्पणी की कि चुनाव आयोग को तटस्थ और स्वच्छ छवि बनाने के लिए यह कदम बेहद जरूरी है।
सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की संसदीय बेंच ने यह फैसला सुनाया। जस्टिस जोसेफ ने कहा कि लोकतंत्र का सिद्धांत लोकतांत्रिक संस्थाओं की रक्षा करना है। विपक्ष का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। आयोग की तटस्थ और स्वच्छ छवि होनी चाहिए। इस मामले में आयोग की नियुक्ति करने वाली समिति में प्रधानमंत्री, विपक्षी दल के नेता और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सदस्य होंगे। इससे आयोग की निष्पक्षता बनी रहेगी। पश्चिम बंगाल में एकमात्र विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस ने जीत दर्ज की है। कांग्रेस के बायरन विश्वास ने लेफ्ट के समर्थन से सागर दिघी सीट पर तृणमूल उम्मीदवार को हरा दिया। अंतर बाईस हजार वोटों का है। विधानसभा चुनाव में कांग्रेस अपना खाता खोलने में सफल रही थी। स्वाभाविक तौर पर कांग्रेस इस सीट पर जीत से खुश है। यह पहली बार है जब 2021 के बाद कांग्रेस ने पश्चिम बंगाल विधानसभा में प्रवेश किया है। सीपीएम नेताओं ने बार बार कहा है कि पश्चिम बंगाल में वामपंथी कांग्रेस गठबंधन अभी भी प्रासंगिक है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बयान ने विपक्षी एकता को हिलाकर रख दिया है। आज उन्होंने कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ेगी, किसी को मदद की जरूरत नहीं है, क्योंकि उन्हें लगता है कि लोग उनके साथ हैं। उन्होंने कहा कि जो लोग भाजपा को हराना चाहते हैं उन्हें तृणमूल कांग्रेस को वोट देना चाहिए। यह दावा करते उनके पास भाजपा का मुकाबला करने की शक्ति है। ममता ने कहा कि तृणमूल कांग्रेस पश्चिम बंगाल में भाजपा को हराने के लिए पर्याप्त है। पश्चिम बंगाल में आज हुए उपचुनाव में वाम समर्थित कांग्रेस उम्मीदवार के जीतने के बाद ममता बनर्जी की टिप्पणी महत्वपूर्ण है। जबकि राहुल गांधी और नीतीश कुमार सभी विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं, ममता ने एक अलग ही सुर छेड़ दिया। सुप्रीम कोर्ट ने अडानी मामले में सेबी को दो महीने के भीतर रिपोर्ट देने को कहा है। आज सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश में कहा कि यह मामला बेहद संवेदनशील है और दो महीने के भीतर रिपोर्ट पेश की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट में विशेष रूप से उल्लेखित अनियमितताओं को देखने के लिए सेबी को निर्देश दिया है। सेबी की रिपोर्ट जारी होने से पहले और बाद में बाजार की गतिविधियों पर नजर रखने को कहा गया है। साथ ही यह देखने को कहा गया कि कहीं शेयर बाजार को प्रभावित करने की कोई कोशिश तो नहीं की गई है। गौतम अडानी ने सुप्रीम कोर्ट द्वारा हिंडनबर्ग रिपोर्ट की जांच के आदेश का स्वागत किया। उन्होंने उच्चतम न्यायालय द्वारा गठित जांच समिति का स्वागत करते हुए कहा कि परिणाम के रूप में सच्चाई सामने आएगी। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया है और अब सच्चाई को स्थापित करने में मदद मिलेगी।
आज के प्राइम टाइम में बस इतना ही। फिर होगी मुलाकात। जुड़े रहिए KRC TIMES के साथ। नमस्कार।